नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ऑल एग्जाम गाइड गुरु पर। दोस्तों आप देख रहे हैं फ्री साइंस का प्रैक्टिस सेट पेपर। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपके लिए 1000 साइंस के MCQ questions की पीडीएफ दे रहा हूं। आप पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा, सारे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे हुए प्रश्न हैं और अपने दोस्तों को भी जरूर शेयर कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर वन आपसे पूछा गया है, जिन पदार्थों में अनंत वैद्युत प्रतिरोध होता है उन्हें क्या कहा जाता है? जिन पदार्थों में अनंत वैद्युत प्रतिरोध होता है उन्हें क्या कहा जाता है? तो उन्हें विद्युत रोधी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर विद्युत रोधी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर आपके सामने, बिजली का बल्ब निम्नलिखित में से किससे अर्धित होता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो बिजली का बल्ब जो है किससे अर्धित होता है? तो शक्ति और वोल्टता से अर्धित होता है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। शक्ति और वोल्टता से बिजली का बल्ब जो है मापा जाता है, अर्धित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न है, जो ठोस उच्च ताप पर विद्युत का वहन करते हैं परंतु न्यून ताप पर नहीं करते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? तो जो ठोस उच्च ताप पर विद्युत का वहन करते हैं परंतु न्यून ताप पर विद्युत का वहन नहीं करते हैं उन्हें अर्धचालक कहा जाता है। राइट आंसर अर्धचालक इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न, वैद्युत परिष्करण के दौरान शुद्ध धातु का एकत्रित कहां पर होती है? जब किसी धातु को, किसी धातु के अयस्क को विद्युत के द्वारा परिष्करण अर्थात शुद्ध किया जाता है तो शुद्ध धातु कहां पर जाकर एकत्रित हो जाती है? तो शुद्ध धातु कैथोड रॉड के पार जाकर एकत्रित हो जाती है। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। कैथोड प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विद्युत धारा से लगी आग को बुझाने के लिए जल का प्रयोग नहीं करते हैं, कारण क्या है? तो विद्युत धारा से लगी आग को बुझाने के लिए पानी का प्रयोग नहीं करते हैं क्योंकि इससे इलेक्ट्रीशियंस हो सकता है और पानी में भी करंट आएगा जिससे सामने वाले को जो आग बुझा रहा है उसको प्रॉब्लम हो सकती है। Right answer option number A इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, इलेक्ट्रीशियंस हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जीवाणुओं को नष्ट करने के लिए निम्नलिखित में से किस गैस का प्रयोग किया जाता है? जीवाणुओं को नष्ट करने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो जीवाणुओं को नष्ट करने के लिए क्लोरीन गैस का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। क्लोरीन गैस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न है, चॉकलेट स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकती है क्योंकि इसमें क्या अधिक होता है? राइट आंसर क्या है? तो जरूरत से ज़्यादा चॉकलेट स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकती है क्योंकि चॉकलेट में लेड रहता है, शीशा रहता है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न, परमाणु ऊर्जा के उत्पादन में प्रयोग किया जाने वाला आइसोटोप इनमें से कौन सा होता है?
परमाणु ऊर्जा के उत्पादन में प्रयोग किया जाने वाला जो आइसोटोप होता है वो कौन सा होता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो परमाणु ऊर्जा के उपयोग में आइसोटोप जो प्रयोग होता है वो यूरेनियम 235 होता है प्रयोग। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, यूरेनियम 235 का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। बारूद का आविष्कार किसने किया था? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? बारूद का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो रोजर बेकन के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। बारूद का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? तो रोजर बेकन के द्वारा बारूद का आविष्कार किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। निम्नलिखित में से उस कण का नाम बताइए जिसका श्रृंखला अभिक्रिया के लिए यूरेनियम के विखंडन के दौरान बना रहना अनिवार्य है। तो परमाणु रिएक्टर के सुचारू रूप से चलने के लिए श्रृंखला अभिक्रिया के दौरान उसका बना रहना बहुत ज़रूरी है, यूरेनियम विखंडन के लिए ज़रूरी है। ये कौन है? तो ये न्यूट्रॉन है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, न्यूट्रॉन राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। सामान्य उर्वरकों में जिन तीन तत्वों की सबसे अधिक आवश्यकता होती है वे कौन से होते हैं? तो जो उर्वरक सामान्यतः सबसे ज़्यादा खेती किसानी में प्रयोग किए जाते हैं वो एन पी के होते हैं, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम उर्वरक। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है नाइट्रोजन, पोटेशियम, फास्फोरस इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। व्यापक रूप से इस्तेमाल किया गया नाइट्रोजनी उर्वरक कौन सा है? जो सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाता है नाइट्रोजनी उर्वरक, वो कौन सा उर्वरक है? तो राइट आंसर हो जाएगा यूरिया। नाइट्रोजनी उर्वरक के रूप में सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाता है यूरिया प्रश्न के लिए राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। सीसा लेड संचालक बैटरियों में आवेशित होने पर क्या होता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो लेड संचालक बैटरी या सीसा संचालक बैटरी के आवेशित होने पर सल्फ्यूरिक एसिड की खपत होती है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, सल्फ्यूरिक एसिड की खपत होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ऊष्मा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने के लिए इनमें से किसका प्रयोग करते हैं? ऊष्मा ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तो ऊष्मा ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने के लिए थर्मोकपल का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, थर्मोकपल प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्लास्टर ऑफ पेरिस जमाने में क्या आवश्यक है? क्या उत्तर हो जाएगा? तो प्लास्टर ऑफ पेरिस को सूख कर जमाने के लिए जल योजन के द्वारा अनहाइड्रेट बनाना आवश्यक है। राइट आंसर हो जाएगा, अनहाइड्रेट बनते हैं तब जाकर प्लास्टर ऑफ पेरिस जमता है और कठोर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। एथाइल अल्कोहल का आइसोमर क्या है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? एथिल अल्कोहल का आइसोमर क्या है? तो डाईमेथिल ईथर एथिल अल्कोहल का आइसोमर है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। सिरके में तीखा स्वाद किसके कारण से होता है?
सिरके में तीखा स्वाद किसके कारण से होता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो सिरके में तीखा स्वाद एसिटिक एसिड की उपस्थिति के कारण होता है। ऑप्शन नंबर एसिटिक एसिड इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एथेनॉल को विकृत करने के लिए, यानी कि एथेनॉल को न्यूट्रल करने के लिए, यानी कि एथेनॉल को विकृत करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा एथेनॉल को विकृत करने के लिए मिथाइल अल्कोहल का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, मिथाइल अल्कोहल का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किससे, निम्नलिखित में से सबसे प्रबल अम्ल कौन सा है? निम्नलिखित में से सबसे प्रबल अम्ल कौन सा है? तो टाई ट्राइक्लोरोएसिटिक अम्ल, ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। ट्राइक्लोरोएसिटिक अम्ल जो है सबसे प्रबल अम्ल है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शर्करा या मंड के किण्वन से क्या प्राप्त होता है? शर्करा या मंड के किण्वन से क्या प्राप्त होता है? तो शर्करा या मंड के किण्वन से एथेनॉल प्राप्त होता है। ऑप्शन नंबर एथेनॉल प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। शुगर से अल्कोहल के रूप में परिवर्तन करने की क्रिया को क्या कहा जाता है? शुगर से अल्कोहल में रूपांतरण की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो शुगर से अल्कोहल में रूपांतरण की प्रक्रिया को किण्वन कहते हैं। ऑप्शन नंबर किण्वन प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। रिचार्जेबल सेल में सेल के भीतर किस प्रकार की ऊर्जा भंडारित होती है? रिचार्जेबल सेल में सेल के भीतर किस प्रकार की ऊर्जा भंडारित होती है? तो रिचार्जेबल सेल में रासायनिक ऊर्जा, ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। सेल के भीतर रासायनिक ऊर्जा भंडारित होती है, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। किस मनोरोग को पागलपन की संज्ञा दी गई है? राइट आंसर क्या है? कौन से मनोरोग को पागलपन की संज्ञा दी गई है? तो साइकोसिस, ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। साइकोसिस मनोरोग है जिसे पागलपन की संज्ञा दी गई है, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न, एंटीजन का मुख्य गुण क्या होता है? राइट आंसर क्या है? एंटीजन का मुख्य गुण क्या होता है? राइट आंसर क्या है? तो एंटीजन एंटीबॉडीज का निर्माण करने के लिए प्रेरित करते हैं। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। एंटीबॉडीज का निर्माण करने के लिए प्रेरित करते हैं एंटीजन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा रोग कीटवाहित रोग नहीं है? कीड़ों से फैलने वाला रोग नहीं है, कीटवाहित रोग नहीं है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बेरी बेरी रोग विटामिन बी की कमी से होने वाला रोग है, ये किसी कीड़े से होने वाला रोग नहीं है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक रोग जीवाणु के द्वारा कारित होता है और मक्खियों के द्वारा विष्ठा के माध्यम से फैलता है? फैलाता तो जीवाणु है लेकिन फैलता है मक्खियों के माध्यम से। कौन सा रोग है? तो ये रोग है टाइफाइड रोग। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। टाइफाइड प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मनुष्य के शरीर के लिए कितना करंट बहुत ही ज्यादा घातक है जिससे मनुष्य की मृत्यु तक हो सकती है?
तो 50 एम्पियर कनेक्ट जो है, करंट जो है ऑप्शन नंबर सी मनुष्य शरीर के लिए घातक करंट धारा है, इससे मानव की मृत्यु भी हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न। प्रश्न है आ, दो खंभों के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? एम हाँ, दो खंभों के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? तो दो खंभों के बीच की दूरी को स्पेन कहा जाता है। राइट आंसर हो जाएगा, बिजली के दो खंभे जो होते हैं उनकी आपस की बीच की दूरी को स्पेन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विषाणु की क्या विशेषता होती है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? विषाणु की क्या विशेषता होती है? तो विषाणु केवल अपने परपोषी में परिवर्धित होता है, विषाणु की विशेषता है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न आपके सामने, सड़े हुए अंडे जैसी गंध वाली गैस कौन सी है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो सड़े हुए अंडे जैसी गंध वाली गैस हाइड्रोजन सल्फाइड है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आपका साइंस का प्रैक्टिस सेट पेपर। पीडीएफ की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, लिंक पर क्लिक करके पीडीएफ ले लीजिएगा। जो भी चैनल पर नया है आप चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें, जिससे रोज के वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिल सके आपके लिए। रोज रात में साढ़े आठ बजे साइंस की लाइव क्लास होती है, आप फ्री लाइव क्लास में भी जुड़ सकते हैं। वीडियो लाइक करिएगा और अपने दोस्तों को जरूर शेयर करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।